हरियोम तचसत ज्ञान भक्ती चैनल में आपका स्वागत है। इस सत्संग के माध्यम से हम ज्ञान, भक्ती और सनातन धरम का अनन्द प्राप्त करते हैं। यदि आपने हमारे चैनल को सब्सक्राइब नहीं किया है तो कृपया अभी सब्सक्राइब कर लीजिए। हमारा दंडवत प्रणाम है ब्रह्मांडिय इश्वरिय शक्ति को, हमारे पूजनिय गुरुदेव श्री स्वामी जोतिर्मायनंद जी महराज को, सब संतों और शास्त्रों को और आप सब में विद्यमान परमेश्वर को। आज के सत्संग में हम गीता प्रेस गोरखपुर द्वारा प्रकाशित पद्मपुरान के श्रीमत भगवत गीता के ग्यारवे अध्याय का श्रवन करेंगे। श्री महादेव जी कहते हैं प्रिये गीता के वरणन से संबंध रखने वाली कथा एवं विश्वरूप अध्याय के पावन महात्मय को श्रवन करो। विशाल नेत्रों वाली पारवती इस अध्याय के महात्मय का पूरा पूरा वरणन नहीं किया जा सकता। इसके संबंध में सहस्रों कथाएं हैं उनमें से एक यहीं कही जाती है प्रणीता नदी के तट पर मेघंकर नाम से विख्यात एक बहुत बड़ा नगर है उसके प्रकार और गोपुर बहुत उचे हैं वहां बड़ी बड़ी विश्राम शालाएं हैं जिन में सोने के खंबे शोभा दे रहे हैं उस नगर में श्रीमान, सुखी, शान्त, सदाचारी तथा जितेंद्रिय मनुष्यों का निवास है वहां हाथ में शारंग नामक धनुष्य धारन करने वाले जगदीश्वर भगवान विश्नु विराजमान हैं वे पर ब्रह्म के साकार स्वरूप हैं संसार के नेत्रों को जीवन प्रदान करने वाले हैं उनका गौरफ पूर्ण श्री विग्रह भगवती लक्ष्मी के नेत्र कमलों द्वारा पूजित होता है भगवान की वज्ञाकी वामन अवतार की है मेग के समान उनका श्याम वर्ण तथा कोमल आकरिती है वक्ष्तल पर श्री वत्स का चिन शोभा पाता है वे कमल और वन माला से विभूशित हैं अनेक प्रकार के अभूशनों से शुशोबित हो भगवान वामन रत्मयुक्त के सद्रिश जान पड़ते हैं पितांबर से उनके श्याम विग्रह की कांती ऐसी प्रतीत होती है मानों चमकती हुई विजली से घिरा हुआ स्निक्द मेग शोभा पा रहा हो उन भगवान वामन का दर्शन करके जीव जन्म एवं संसार के बंधन से मुक्त हो जाता है उस करके मनुष्य शाश्वत वैकुंठ धाम को प्राप्त होता है वहाँ जगत के स्वामी करुणा सागर भगवान नर्सिंग दर्शन करने से मनुष्य साथ जन्मों के किये हुए घोर पाप से छुटकारा पा जाता है जो मनुष्य मेखला में गनेश जी का दर्शन करता है वै सदा दुस्तर विगनों से भी पारहोस जाता है उसी मेघंकर नाम नगर में कोई श्रेष्ट ब्रामन थे जो ब्रह्मचर्य परायन ममता और अहंकार से रहित वेद शास्त्रों में प्रवीन जितेंद्रिय तथा भगवान वासुदेव के शरनागत थे उनका नाम सुनन्द प्रिये वे शारंग धनुषधारण करने वाले भगवान के पास गीता के ग्यार्वे अध्याय विश्वरूपदर्शन योग का पाठ किया करते थे उस अध्याय के प्रभाव से उन्हें ब्रह्म ज्यान की प्राप्ति हो गई थी परमानंद संदोह से पूर्ण उत्तम ज्यानमई समाधी के द्वारा इंद्रियों के अंतरमुख हो जाने के कारण वे निश्चल स्थिती को प्राप्त हो गए थे और सदा जीवन मुक्त योगी की स्थिती में रहते थे एक समय जब ब्रहस्पती सिंग राशी पर स्थित थे महायोगी सुनंद ने गोदावरी तीर्थ की यात्रा अरंब की वे क्रमशह, विरज तीर्थ, तारा तीर्थ, कपिला संगम, अश्ट तीर्थ, कपिला द्वार, न्रसिंग हवन, अंबिकापुरी तथा करस्थानपुर आदिशेत्रों में सनान और दर्शन करते हुए विवा मंडप नामक नगर में आये, वहां उन्होंने प्रतेक घर में जाकर अपने ठहरने के लिए स्थान मांगा, परंतु कहीं भी उन्हें स्थान नहीं मिला, अंत में गाउं के मुख्या ने उन्हें एक बहुत बड़ी ध धर्मशाला दिखा दी, ब्रामन ने साथियों सहित उसके भीतर जाकर रात में निवास किया, सबेरा होने पर उन्होंने अपने को तो धर्मशाला के बाहर पाया, किन्तु उनके और साथी नहीं दिखाई दिये, वे उन्हें खोजने के लिए चले, इतने में ही ग्राम पाल म मुनिश्रेष्ट, तुम सब प्रकार से दीर घायू जान पड़ते हो, सोभाग्यशाली तथा पुन्यवान पुरुशों में तुम सबसे पवित्र हो, तुमारे भीतर कोई लोकोतर प्रभाव विद्यमान है, तुमारे साथी कहां गए और कैसे इस भवन से बाहर हुए, इस महामंत्र का ज्यान है, किस विद्या का आश्रे लेते हो, तथा किस देवता की दया से तुम में आलोकिक शक्ती आ गई है, भगवन कृपा करके इस गाउं में रहो, मैं तुमारी सब सेवा शुश्रुशा करूंगा, यों कहकर ग्राम पाल ने मुनीश्वर सुनंद को अपन गाउं में ठहरा लिया, वे दिन रात बड़ी भक्ती से उनकी सेवा टहल करने लगा, जब साथ आठ दिन बीद गए तब एक दिन प्राता काला कर वह बहुत दुखी हो महात्मा के सामने रोने लगा, और बोला हाए, आज रात में राक्षस ने मुझ भाग्यहीन के बेटे क चबा लिया है, मेरा पुत्र बड़ा ही गुणवान और भक्ती मान था, ग्राम पाल के इस प्रकार कहने पर योगी सुनंत ने पूछा, कहां है वो राक्षस और किस प्रकार उसने तुमारे पुत्र का भक्षन किया है, ग्राम पाल बोला, ब्रह्मन इस नगर में एक बड़ भयंकर नर्भक्षी राक्षस रहता है, वे प्रति दिन आकर इस नगर के मनुश्यों को खा लिया करता था, तब एक दिन समस्त नगर निवासियों ने मिलकर उससे प्रार्थना की, राक्षस तुम हम सब लोगों की रक्षा करो, हम तुमारे लिए भोजन की विवस्था किय देते हैं, यहां बाहर के जो पथिक रात में आकर नींग लेने लगें, उन्हें खा जाना, इस प्रकार नागरेक मनुश्यों ने गाओं के मुझ मुख्या द्वारा इस धर्मशाला में भेजे हुए पथिकों को ही राक्षस का अहार निश्चित किया, अपने प्राणों की रक्षा के लिए ही उन्हें ऐसा करना पड़ा, तुम भी अन्य रागीरों के साथ इस घर में आकर सोय थे, किन्तु राक्षस ने उन सबों को तो खा लिया, केवल तुमें छोड़ दिया है, द्विजोतम तुम में ऐसा क्या प्रभाव है, इस बात को तुम ही जानते हो, इस भी मैंने उसी धर्मशाला में भेज दिया, मेरे पुत्र ने जब सुना कि मेरा मित्र भी उसमें प्रवेश कर गया है, तो वह वहां से ले आने के लिए उसे चला गया, प्रंतु राक्षस ने उसे भी खा लिया, आज सबेरे मैंने बहुत दुखी होकर उस पिशाच को पू तो बता दो, राक्षस ने कहा ग्रामपाल धर्मशाला के भीतर घुसे हुए तुमारे पुत्र को ना जानने के कारण मैंने भक्षन किया है, अन्य पथिकों के साथ तुमारा पुत्र भी अन्जाने में ही मेरा ग्रास बन गया है, वे मेरे उदर में जिस प्रकार जीवित औ मेरी मुक्ती होगी और मरे हुऊ का पुनह जीवन प्राप्थ होगा. यहां कोई ब्रामन रहते हैं जिनको मैंने एक दिन धर्मशाला से बाहर कर दिया था. वे निरंतर गीता के 11 अध्याय का जब किया करते हैं। इस अध्याय के मंत्र से साथ बार अभिमंत्रित करके यदि वो मेरे उपर जल का छीटा दे दे तो निसंदे मेरा शाप से उधार हो जाएगा इस प्रकार उस राक्षस का संदेश पाकर मैं तुम्हारे निकट आया हूँ ब्रामन ने पूछा ग्रामपाल जो रात में सोय हुए मनुश्यों को खाता है वे प्राणी किस पाप से राक्षस हुआ है ग्रामपाल बोला ब्रह्मन पहले इस गाउं में कोई किसान ब्रह्मन रहता था एक दिन वह अगहनी के खेत की क्यारियों की रक्षा करने में लगा था वहां से थोड़ी ही दूर पर एक बहुत बड़ा गिद किसी राही को मार कर खा रहा था उस समय एक तपस्वी कहीं से आनिकले जो उस राही को बचाने के लिए दूर से ही दया दिखाते आ रहे थे गिद उस राही को खाकर अकाश में उड़ गया तब तपस्वी ने कुपित होकर उस किसान से कहा ओ दुष्ट हलवाले तुझे दिखार है तुब बड़ा ही कठोर और निर्दई है दूसरे की रक्षा से मूँ मोड कर केवल पेट पालने के धंदे में लगा है तेरा जीवन नश्ट प्राय है अरे जो चोर, दाड़ वाले जीव, सर्प, शत्रू, अगनी, विश, जल, गीध, राक्षस, भूत तथा बेताल आदी के द्वारा घायल हुए मुनुश्यों की शक्ति होते हैं हुए भी उपेक्षा करता है वे उनके वद का फल पाता है जो शक्तिशाली होकर भी चोर आदी के चंगुल में फसे हुए ब्रामन को छोडाने की चेश्टा नहीं करता वह घोर नरक में पड़ता है और पुना भेडिये की योनी में जन्म लेता है जो वन में मारे जाते हुए तथा ग्रिग्र और व्याग्र की दृष्टी पड़े हुए जीव की रक्षा के लिए छोडो छोडो की पुकार करता है वह परमगती को प्राप्त होता है जो मनुष्य गउं की रक्षा के लिए व्याग्र भील तथा दुष्ट राजाओं के हाथ से मारे जाते हैं वे भगवान विश्णु के उस परमपद को पाते हैं जो योगियों के लिए भी दुरलब है सहस्र अश्वमेद और सो वाजपे यग्य मिलकर शरणागत रक्षा की सोलवी कला के बराबर भी नहीं हो सकते दीन तथा भैबीत जीव की उपेक्षा करने से पुन्यवान पुरुष भी समय आने पर कुम्भी पाक नामक नरक में पकाया जाता है तूने दुष्ट गिद के द्वारा खाय जाते हुए राही को देखकर उसे बचाने में समर्थ होते हुए दी जो उसकी रक्षा नहीं की इससे तू निर्दई जान पड़ता है अतह तू रक्षस हो जा हलवाला बोला महात्मन मैं यहां उपस्ते तवश्य था किन्तु मेरे नेत्र बहु देर से खेत की रक्षा में लगे थे अतहा पास होने पर भी गिद के द्वारा मारे जाते हुए इस मनुष्य को मैं नहीं जान सका अतह मुझ दीन पर आपको अनुग्रह करना चाहिए तपस्वी ब्रामन ने कहा जो प्रती दिन गीता के ग्यारवे अध्यायका जब करता है उस मनुष्य के द्वारा अभी मंत्रित जल जब तुमारे मस्तक पर पड़ेगा उस समय तुमें शाप से छुटकारा मिल जाएगा यह कहकर तपस्वी ब्रामन चले गए और वहल वाला राक्षस हो गया अतह द्विज रेष्ट तुम चलो और ग्यारवे अध्यायक से तीर्थ के चल को अभी मंत्रित करो फिर अपने ही हाथ से उस राक्षस के मस्तक पर उसे छिड़क दो ग्राम पाल की ये सारी प्रात्ना सुनकर ब्रामन का हिर्दय करुणा से भर गया वे बहुत अच्छा कहकर उसके साथ राक्षस के निकट गए वे ब्रामन योगी थे उन्होंने विश्व रूप दर्शन नामक ग्यारवे अध्याय से जल अभी मंत्रित करके उस राक्षस के मस्तकबर डाला गीता के अध्याय के प्रभाव से वह शाप से मुक्त हो गया उसने राक्षस दे का परित्याग करके चतरभुज रूप धारण कर लिया तथा उसने जिन सहस्रों पथिकों का भक्षिन किया था वे भी शंक चक्र एवम गदा धारण किये चतरभुज रूप हो गए तत्पस्चात्वे सभी विमान पर आरूड हुए इतने में ही ग्राम पाल ने राक्षस से कहा निशाचर मेरा पुत्र कहा है उसे दिखाओ उसके यों कहने पर दिव्य बुद्धी वाले राक्षस ने कहा ये जो तमाल के समान श्याम चार बुजाधारी मानिक्यमय म कट से शोबित तथा दिव्य मनियों के बने हुए कुंडलों से अलंकृत है हार पहनने के कारण जिनके कंधे मनुहर प्रतीत होते हैं जो सोने के बजुबंदों से विभूशित कमल के समान नेत्र वाले सनिक्द रूप तथा हाथों में कमल लिये हुए हैं और दिव्य विम अपने घर ले जाना चाहा ये देखकर उसका पुत्र हस पड़ा और इस प्रकार कहने लगा पुत्र बोला गराम पाल कई बार तुम भी मेरे पुत्र हो चुके हो पहले मैं तुमारा पुत्र था किन्तु अब देवता हो गया हूं इन ब्राह्मन देवता के प्रसाद से वेक देखो यह निशाचर भी चतुर्भुज रूप को प्राप्थ हो गया है। पुरुषों का संग सर्वता दुरलब है। अपने मित्र अर्जुन के प्रती जो अमरित मयोग देश निकला था वही श्री विश्नु का परम तात्विक रूप है। तुम उसी का चिंतन करो। वे मुक्ष के लिए प्रसिद्धर सायन है। संसार भय से डरे हुए मनुश्यों की आदी व्याधी का विनाशक तथा अनेक जन्मों के दुखों का नाश करने वाला है। मैं उसके सिवा दूसरे किसी साधन को ऐसा नहीं देखता अतह उसी का अभ्यास करो। श्री महादेव जी कहते हैं यो कहकर वे सब के साथ श्री विश्नु के परम धाम को चला गया। तब ग्राम पाल ने ब्रामन के मुख से उस अध्याय को पढ़ा। फिर वे दोनु ही उसके महात्मे से विश्नु धाम को चले गए। पारवती इस प्रकार तुमें ग्यारवे अध्याय की महात्मे कथा सुनाई है। इसके श्रवण से महान पात्कों का नाश हो जाता है। बोलिये शे किष्न भगवान की जै ओम नमो भगवते वासु देवाई। तो हम बारवे अध्याय का महत्मे कल श्रवण करेंगे। हरी ओम तक्सत।